Hello my dear students, today we will read about lesson 2 the sound of music. So the sound of music जो है ये आपका टू पार्ट्स में डिवाइडेड है और ये है बायोग्राफीज। ओके, बायोग्राफीज में जो पार्ट वन है आपका वो है Evelyn Glennie listens to sound without hearing it, यानी एली जो एवलिन जो लड़की है ग्लेनी वो साउंड को सुनती है बिना सुने। क्या है? साउंड को सुनना बिना सुने। एवलिन ग्लेनी क्या है, कौन है? ये एक पॉपुलर स्कॉटिश परस्यूनिस्ट है। परस्यूनिस्ट कहते हैं ऐसे म्यूजिशियंस को जो हर तरह के म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट को बजा सके। और एवलिन जो है ये लगभग यानी और वन थाउजेंड इंस्ट्रूमेंट को परफेक्शनली प्ले कर सकती हैं। और सबसे बड़ी बात जो है एवलिन ग्लेनी की वो ये है कि ये डीफ है। डीफ मीन्स बहरी है, इनको सुनाई नहीं पड़ता है। आपकी स्टोरी जो स्टार्ट होती है वो होती है एक रेलवे स्टेशन से, जहाँ पर एवेलिन बैठी हुई हैं और वो रेलवे स्टेशन पर वेट कर रही हैं ट्रेन का। ट्रेन आती है और वो रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक की तरफ चली जाती है, लेकिन इसका पता कैसे चलता है एवेलिन को? वो फील करती है, उसकी बॉडी में वाइब्रेशन होता है, इससे वो फील करती है कि ट्रेन आ रही है और जा रही है। और वो royal academy of music London में आई थी वहाँ पर पढ़ने के लिए। अब इस, इसके बाद आपकी स्टोरी में फ्लैशबैक दिखाता है। फ्लैशबैक दिखाता है कि इससे पहले एवलिन की लाइफ में क्या हुआ। जब एवलिन आठ साल की थी तब ऐसा फील होना शुरू हुआ उसको कि जो उसकी हियरिंग है यानी जो उसको सुनना है वो थोड़ा धीरे धीरे कम होता जा रहा है। और उसको वो छुपाती रही, अपने सारे टीचर्स से उसने छुपाया, सारे अपने स्टूडेंट से जो उसने क्लासमेट्स थे सबसे छुपाया। और धीरे धीरे उसकी जो हियरिंग थी, जो उसकी सुनने की शक्ति थी, वो डिक्लाइन होती गई। और 11 इयर्स ओल्ड की जब हुई और जब उसके नंबर्स कम होना शुरू हो गए हर चीज़ में, क्योंकि जब उसको सुनाई नहीं देता था तो वो करती क्या, लिखती क्या, पढ़ती क्या, तो उसके जब नंबर कम होना शुरू हुए तो उसके टीचर्स ने, उसके टीचर को लगा ऐसा, उन्होंने उनकी मम्मी पापा को बुलाया, उनके पेरेंट्स को, और उनसे कहा कि किसी स्पेशलिस्ट को दिखाया जाए। और जब उसको स्पेशलिस्ट को दिखाएगा तो स्पेशलिस्ट ने कंफर्म कर दिया, ये कंफर्म कर दिया कि ये पूरी तरह से जो इनकी सुनने की शक्ति है, जो हेयरिंग है, वो पूरी तरह से डिक्लाइन हो चुकी है, ये अब सुन नहीं सकती, वो कंफर्म कर दिया। लेकिन जो एवलिन का डिटर्मिनेशन था, उसकी जो लॉस ऑफ हेयरिंग पावर थी वो अब सही नहीं हो सकती थी, लेकिन उसने ये अपने आप से डिसाइड किया, उसने डिटर्मिनेशन अपने आप को किया कि वो एक नॉर्मल लाइफ जिएगी और अपने आप को एक नया बड़ा म्यूजिशियन बनाएगी। एक दिन उसने क्या देखा कि एक लड़की है वो जाइलोफोन जो है उसको प्ले कर रही है, तो वो उसने भी वो भी जाइलोफोन को प्ले करना चाहती थी, लेकिन जो सारे टीचर्स थे वहाँ पर वो उसकी उसको डिस्कस करते थे, उसको कभी भी इनकरेज नहीं करते थे। लेकिन यहाँ पर एक जो टीचर थे, एक पर्सनिस्ट थे, रॉन नॉन इनका जो नेम दिया गया है रॉन फॉब्स। रॉन फॉब्स ने जब उसको देखा तो उसको इनकरेज किया कि वो बिलीव किया उन्होंने कि वो हर काम कर सकती है और उसको सिखाना शुरू किया उन्होंने। तो रॉन फॉब्स जो थे वो एक तबला टीचर थे और उन्होंने इनकरेज किया, उन्होंने कहा कि नहीं, एवलिन इस काम को कर सकती है। उन्होंने क्या किया, दो तबलों के ऊपर उन्होंने दो बीट्स ज़ोर ज़ोर से बजाई और उससे एवलिन से बोला कि तुम इसको फील करो, सुन नहीं सकती तो उसको फील करो। और ज़ोर ज़ोर से बजाने के बाद एवलिन ने जल्दी ही वो एक्साइटेड हुई, उसने फील किया कि जो वाइब्रेशंस थी उन बीट्स की, हायर जो ड्रम बज रहे थे वो उसके वेस्ट अप, जो वेस्ट अप के हिस्से पे वाइब्रेट हो रहे थे और अगर लोअर ड्रम था तो वेस्ट डाउन के नीचे उसको वाइब्रेट कर रहे थे। धीरे धीरे उसने रियलाइज़ किया कि वाइब्रेशन जो थी उसके हर बॉडी पार्ट से हो रही थी। वो अपने स्किन से जब वो वाइब्रेट हो रहा था उसकी स्किन में हो रही थी, उसकी चीक बोन्स में हो रही थी और उसके बालों तक में सेंसेशन हो रही थी। और इस तरह से उसने फील किया कि वो सुन नहीं सकती लेकिन अपने बॉडी के वाइब्रेट से वो उन सारी जो भी म्यूज़िक साउंड्स हैं उनको फील करके उनको बजा सकती है। और फिर उसने क्या किया, जैसे उसने इस, इसके लिए जब वो परफॉर्म करती थी किसी वुडन प्लेटफॉर्म में तो वो क्या करती थी, अपने शूज़ को उतार देती थी और इस तरह से करते करते वो यूके के 16 साल की उम्र में यूके के उसने सारे टूर कर चुकी थी। वो एक ऑर्केस्ट्रा ब्रांड के साथ बहुत सारे टूर कर चुकी थी। फिर उसने सोचा कि अब मैं सोलो परफॉर्मेंस दूंगी और सोलो परफॉर्मेंस के लिए उसने ऑडिशन दिया रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूज़िक में, जहां पर उसने हाईएस्ट मार्क्स गेन किए। किसी को भी उतने मार्क्स नहीं मिले जितने की मिले थे एवलिन को। और धीरे धीरे तीन सालों तक वो वहाँ पर रही और जितने अवार्ड वहाँ पर हो सकते थे एवलिन को सारे अवार्ड्स मिल गए थे। और इन तीन सालों के बाद वो एक मल्टी म्यूजिशियन बन चुकी थी। इतनी अच्छी म्यूजिशियन बन चुकी थी कि थाउजेंड इंस्ट्रूमेंट्स, एक हज़ार इंस्ट्रूमेंट जो प्लेइंग उसके होते हैं म्यूज़िक के, उनको वो बजाना जान चुकी थी। अब ये सारी बातें जो थी वो क्या कर रही थी, वो गई थी prestigious Royal Academy of Music London गई थी और वहाँ पर सेवनटीन साल की उम्र में से सत्रह साल की उम्र में वहाँ पर गई थी। और ऑडिशन देने के बाद यानी जो ये बातें वो कर रही है वो कुछ लोगों के साथ में, कुछ लोगों के साथ बैठी वहाँ पर बातें कर रही है इन सब चीज़ों के के बारे में। और जो जिस टाइम वो बात कर रही है ये सारी, तो वहाँ पे जो लोग थे वो उन लोगों को ऐसा लगा, वो ये देख रहे थे कि वो जो बात कर रही थी, हालांकि वो सुन नहीं पा रही है, लेकिन वो हर एक की बात पे बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड कर रही है और बहुत ही फ्लुएंटली, बहुत ही फ्लोली सबके आंसर्स दे रही है, जबकि वो एक डीफ थी। तो उनके जब उनकी आश्चर्य को, उनके हैरत को देखा तो वो क्या देखती है? वो देखती है कि सभी लोग उसको, उसकी तरफ़ हैरत से देख रहे हैं कि वो इतनी स्लोली बोल कैसे तो उनको बताती है कि वो इलेवन साल की, यानी ग्यारह साल की उम्र तक तो उससे पहले तो वो बोल सकती थी ना, उससे पहले वो सुन भी सकती थी, तो जो उसने सुना था, उसके बाद जब वो डीफ हुई तो उसने क्या किया, फ्रेंच और जापानीज़ भी बोलना सीख लिया था। फिर उन्होंने उसने उन लोगों को बताया कि जो बियर्ड्स मैन होते हैं, सिर्फ़ उनकी टॉकिंग जो होती है, उनको समझने में तो थोड़ी सी परेशानी होती है। क्यों? क्योंकि बियर्ड मैन्स के जो लिप्स होते हैं वो उसको बहुत ही अच्छे से नहीं समझ पाते, उनके लिपसिंग को बहुत अच्छे से समझ नहीं पाती। तो उसने बताया ये सब चीज़, लेकिन वो मतलब बॉडी किसी के भी फेस एक्सप्रेशन को देखकर, आई एक्सप्रेशन को देख करके वो सबकी बातों को समझ लेती थी। ये उसके लिए थोड़ा सा सिर्फ़ बेयर मैन्स की टॉकिंग को समझना उसके लिए डिफ़िकल्ट था। 1991 में रॉयल फिलहार्मोनियम सोसाइटी ने इसे सोलोइस्ट ऑफ़ द ईयर का अवार्ड भी दिया एवलिन को। और जब दिया तो उसने बताया कि फ़ेमस, बहुत ही फ़ेमस टीचर थे जेम्स ब्लेड, उन्होंने एवलिन से कहा था कि जब गॉड कोई चीज़ आपसे लेता है तो उससे बढ़कर आपको देता है। इसलिए जब वो डीफ हुई तो डीफ होने के बाद कोई भी कोई बहरा होता है, कोई नॉर्मल अगर होता है तो वो नॉर्मल लाइफ जीने वाला जो भी जो भी पर्सन होता है वो अपनी लाइफ को गिव अप कर देता है, वहीं पर छोड़ देता है, उसके आगे वो बढ़ना पसंद नहीं करता। लेकिन एवलिन ने उससे अपनी ताकत बनाया और वो उसने अपनी उस कमी को, उस जो हेयरिंग डिक्लाइन हो रही थी उसकी उस कमी को उसने अपनी ताकत बनाया और वो आज पूरे वर्ल्ड में स्कॉटिश परक्यूशनिस्ट जो है, मल्टी म्यूजिशियंस जो है उनके नाम से जानी जाती है, उनमें से एक ग्रेटेस्ट है। तो उसको गॉड ने उससे बढ़कर दिया। अब इसने क्या किया, एवलिन ने कॉन्सर्ट करना स्टार्ट कर दिया। हर जगह कॉन्सर्ट करती है वो हॉस्पिटल, लेकिन प्रिजन में और हॉस्पिटल में ये फ्री कॉन्सर्ट करती है और यंग म्यूजिशियन जो है उनको इनकरेज करती है। इसको बल्कि इनकरेज करती है। लोगों ने ये भी बोला कि इंस्पिरेशन बन गई, जो एवलिन है वो हर एक के लिए एक इंस्पिरेशन बन गई है। और स्पेशली इसे ये कहा गया कि she is a source of inspiration specially for deaf, बहरे लोगों के लिए। उसको बहरे लोगों के स्कूल में पढ़ाने के लिए, हैंडीकैप्स लोगों को पढ़ाने के लिए एक जॉब भी ऑफ़र की गई जहाँ पर वो जाती हैं और उनको इनकरेज करती हैं आगे बढ़ने के लिए। तो जो एवलिन जो है वो हर एक के लिए इंस्पिरेशन बन गई। ना सिर्फ वो डीफ के लिए, डीफ लोगों के लिए एक इंस्पिरेशन थी, बल्कि हम लोग के लिए एक इंस्पिरेशन है कि हम लोग भी जो लाइफ है तुरंत हर चीज़ से डिस्करेज हो जाते हैं कि अब हमें ये, हम ये नहीं कर पाएँगे, हर चीज़ को गिव अप कर देते हैं। तो इनसे आगे बढ़ कर के हमें उठना होगा और अपनी किसी भी मुश्किल चीज़ को फाइट करना होगी, तभी हम एवलिन की तरह से एक ग्रेट पर्सनालिटी बन सकेंगे। सो ये थी आपकी साउंड ऑफ म्यूज़िक का पार्ट 1।